अब जब कोई दूसरा वेक्ति आकर उसी असंबो काम को संबो करके दिखाता है तो हमें लगता है कि या वो बहुत लगी है दरसर असंबो कारे को करने के लिए जितनी कटोर मेहनत की आवशकता होती है उतनी आपने कभी की ही नहीं कोई भी काम असंबव नहीं होता, बल्कि थोड़ा कुटिन होता है, जब कोई काम इतना कटिन होता है, जिसे हम आसानी से नहीं कर सकते, तो बस हम उसे असंबव कहने लगते हैं, यहीं असंबव शक्त जब हमारे दिमाग में बेट जाता है, तो हम फिर प्रयास करना ही बन कर देते, आपको याद होगा कि पहले वंडे क्रिकेट में तीन सोरन बनाना किसी भी टीम के लिए बहुत बड़ी बात होती थी, अगर किसी टीम ने तीन सोरन बना लिये, तो उसकी जिद निच्चित हो जाती थी, क्योंकि उस समय तक तीन सोरन को पचाड़ना असंबव सा प् नए लोग आए, पीच पर रंतीजी से बनने लगे, और आज तो वंडे में तीन सोरन बनाना बहुत मामुली सी बात है, अब तो लोग चार सोरन को भी पचाड़ देते, पहले वंडे में शतक बनाने पर बहुत तारिफ हो थी थी, और वंडे में दोरा शतक लगाना तो अस असम्ब भी था, उसके बारे में तो कोई सोचता भी नहीं था, लेकिन हमारे मास्टर ब्लास्टर सचिन जड़ूर करने लोगों के इस ब्रह्म को तोड़ा और वंडे में दो सोरन बना करके किर्दीमा स्तापित किया, और ये कहानी यही नहीं रुकी, कुछी दिन बाद वि असम्ब मान वेटे, कोई फरक नहीं पड़ता अगर आपने असम्ब मान वेटे, कोई फरक नहीं पड़ता अगर आपने प्रयास नहीं किया, कोई फरक नहीं पड़ता अगर आपने हिम्मद छोड़ लेकिन एक बाद याद रखना, एक न एक जिन एक ऐसा सक्स आएगा, जो युकि यही शग्द आपको आगे बढ़ने से रोग रहा है अब हम मिलेंगे अगले विडियो में एक एसे ही मोटिवेशन बरे विडियो के साथ तब तक ये वीडियो शियर करो, सब्सक्राइब करो और लाइक करो